दोस्तों नमस्कार दोस्तों, आज वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं कि जब हम गन्ने की प्लांटिंग कर देते हैं उसके बाद हमें पानी जब लगाना होता है अपनी फसल में, तो पानी कितने दिन बाद हम अपनी गन्ने की फसल में रोपाई के कितने दिन बाद हम पानी को लगाएँ। और दूसरा होता है कि हम अच्छी जमाव और अच्छी टिल्लिंग के लिए हम कौन से खाद का प्रयोग करें। ये जो हम आपको प्लॉट दिखा रहे हैं, ये हमने इसकी बुआई <clears throat> को अभी 25 दिन हो चुके हैं और अभी हमने इसमें दूसरा पानी अभी नहीं दिया है। हम इसको समथिंग 35 दिन के बाद इसमें पानी देंगे। तो आज वीडियो में हम बात करेंगे कि हम जब दूसरा पानी लगाते हैं और दूसरे पानी के बाद हम कितनी उस कौन-कौन से उसमें फर्टिलाइज़र दे सकते हैं जिससे एक अच्छा जमाव हो और सही तरीके से हमारा गन्ना ग्रोथ करे, और क्या-क्या और हमें सावधानियां बरतनी होती है जिससे हमारी फसल अच्छी तरीके से उसमें टिलिंग होकर चले। ये आप देखिए, देखिए इतना अच्छा जमाव हमारे गन्ने के खेत में हो रहा है और हमने अभी इसमें बुआई पर ही पानी लगाया था, उसके बाद अभी कोई पानी नहीं लगाया है और गोल अभी बिल्कुल नीचे ही है। तो सबसे पहले हम इसमें अभी जो हमने साथ साथ में इसमें हमने मूंग भी लगा रखी है इंटरक्रॉपिंग में और जमाव बहुत अच्छा है। फिलहाल हमने जो इसमें बुआई पर जो प्रयोग किया था वो एसएसपी किया था और पोटास का प्रयोग किया था और यूरिया के साथ। लेकिन अब जब हम इसमें पानी कब लगाएंगे, अभी हम इसमें आप मान के चलिए 30 से 35 दिन की जब हमारा ये गन्ना पूरा हो जाएगा उस समय हम इसमें पानी देंगे। हम एक प्लॉट आपको और दिखाएंगे कि हमने जो 10 से 11 दिन में और एक महीने के अंदर जो हमने पानी लगाया उन प्लॉट में क्या डिफरेंस आ रहा है, उसकी वीडियो हम आपके सामने जल्द लाएंगे। इसमें हम अब सबसे पहले जो हम इसमें कार्य करेंगे वो करेंगे जो इसमें अभी मोथा खड़ा है, ये आप देख पा रहे होंगे कितना मोथा इसमें अभी हमें दिखाई दे रहा है। पहले इस मोथे की हम हल्की हल्की अंदर अंदर निराई गुड़ाई कराएंगे और उसके बाद इसको 2-3 दिन के लिए खेत को छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद हमारे खेत में एक जमाव अच्छा हो रहा है, लेकिन कारण क्या हो रहा है कि कुछ किसान भाइयों के खेत में टॉप बोरर का इंसिडेंस दिखाई देने लगा है और साथ में जो है जमाव भी अच्छा नहीं हो रहा है। तो हम उन किसान भाइयों के लिए बताएं कि उन्हें क्या करना है। सबसे पहले तो अपने खेत में पानी बहुत ही, मेरे हिसाब से अगर जो आप मेरे हिसाब से लगाओगे तो आप 30 कम से कम आप 25 दिन से पहले पानी को खेत में ना लगाएं, क्योंकि जब हम पानी को खेत में लगा देते हैं तो हमारा जो मिट्टी होती है वो ठोस हो जाती है और किल्ले जो है कम निकलते हैं। तो पानी को बहुत कम देर में लगाएं। शुरू का पानी जितना आप लेट लगाओगे उतना अच्छा आपका ग्रोथ होगा। लेकिन मैं ये नहीं कहता कि आपका खेत बिल्कुल खुशक हो गया है और पत्तियां सूखने लगी हैं तो पानी नहीं लगाएं, पानी लगा देना चाहिए। लेकिन अगर जो आप पानी को थोड़ा सा डिले करके लगाएंगे तो उसमें एक अच्छा जमाव होगा।
दूसरा, जब आप पानी लगाएं उससे पहले अपने खेत की निराई गुड़ाई करा लें। जैसे इसमें खरपतवार हो रहा है, इसकी हम निराई गुड़ाई अभी कराएंगे। अभी हमने निराई गुड़ाई कराने के बाद भी इसमें और जो कार्य होगा वो करेंगे। और निराई गुड़ाई कराने के बाद में उसको दो तीन दिन खेत को ऐसी खुला छोड़ दें अच्छी प्रकार से। खरपतवार नाशक का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन मेरी माने तो आप जैसे हमारी ये गोल आ रही हैं दो, इसमें हम अंदर अंदर निराई गुड़ाई कराएंगे, ऊपर भी ऊपर की नहीं कराएंगे, क्योंकि हम इसमें गोल से ही पानी लगाएंगे तो वो ऊपर बेड पे जो होगा हमारा पानी नहीं जाएगा। ऊपर जो हमारी मसूर हमने बो रखी है उसको एक थोड़ा सा सील के लिए ही मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों, अगर जो इंसिडेंस दिखाई दे रहा है किसी कीटनाशक का, तो आप इसमें रिजेंट का प्रयोग कर सकते हैं, क्लोरोपायरीफॉस का आप प्रयोग कर सकते हैं अगर जो दिख रहा है, या हमला की जो दवाई आती है उसका आप स्प्रे कर सकते हैं। तो आपका 20 से 25 दिन डिले हो जाएगा, क्या कि वो 20 से 25 दिन आपको वो जो दवाई होगी आपका जो भी टॉप बोरर होगा उसको वो रोक देगी। और उसके साथ ही आपको जो आप फर्टिलाइज़र का यूज करोगे, अगर जो आपने बुआई पर किसी कीटनाशक का प्रयोग कर रखा है तो आपको कोई भी कीटनाशक गिरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको जो है यूरिया 30 से 35 किलोग्राम यूरिया ले लेना है। और उसी के साथ आप कोई एक फंगिसाइड ज़रूर लें, क्योंकि फंगस का अटैक जीरो दो सौ अड़तीस में बहुत अधिक दिखाई दे रहा है, हम बार बार आपसे कह रहे हैं, तो फंगिसाइड का प्रयोग ज़रूर करें आप। और उसी के बाद जो है क्या कहते हैं अपने के उसमें एक सागारिका या बायोवीटा का भी आप ले सकते हैं। और इनका सबको आपको प्रयोग करने के बाद में, जैसे आप शाम को प्रयोग करें या तो सुबह को पानी लगा दें, या शाम को दवाई जो है आप डालने के बाद में खाद, और उसके बाद जो है आप प्रयोग करें, उसके बाद आप पानी अपने खेत में लगा दें। मैं गारंटी से कहता हूं कि आपके खेत में जमाव बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छी टिलिंग आपके खेत में निकल कर आएगी और अच्छा उत्पादन आप गन्ने की फसल से लेंगे। उसके बाद आप जो है खेत को सही प्रकार से उसकी सिंचाई करें और उस खेत में एक अच्छा जमाव आप लेंगे। इसी के साथ मैं अगर जो आपका कोई सवाल हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें और हम आपको कल किसी एक नई वीडियो से साथ अपडेट करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।